नमस्कार, बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए एक नजर डालते हैं खबरों की ओर। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज कांकेर के गोविंदपुर स्कूल मैदान में आयोजित वन अधिकारी समिति सम्मेलन जैव विविधता पंजी का विमोचन में आम जनता को संबोधित करते हुए कहा कि सड़क, पुल पुलिया, स्कूल और अस्पताल जैसे अधोसंरचना विकास के साथ ही प्रदेश के हर व्यक्ति का विकास सरकार का लक्ष्य है। छत्तीसगढ़ सरकार विभिन्न निर्माण कार्यों के साथ ही शिक्षा, रोजगार, पोषण और सभी वर्गों के कल्याण के लिए अनेक योजनाएं गंभीरता से संचालित कर रही है। उन्होंने आम सभा में कांकेर जिले के लिए 342 करोड़ रुपए के विकास कार्यों के लोकार्पण और शिलान्यास के साथ ही कई नई घोषणाएं की। उन्होंने सरोना और करोर को तहसील थाना बड़गांव और कोड़े कुर्सों को उप तहसील बनाने की घोषणा की। मुख्यमंत्री ने इनके साथ ही कई नए सड़कों, पुल पुलिया और भवनों के निर्माण की भी घोषणा की। उन्होंने कांकेर जिले के तिरासी करोड़ रुपए की लागत से 220 केवी विद्युत उपकेंद्र की स्थापना, जिला अस्पताल में ओपीडी, आईसीयू एवं पृथक इमरजेंसी वार्ड के निर्माण के लिए 7 करोड़ रुपए, भानु प्रतापपुर और अंतागढ़ में स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम स्कूल की स्थापना तथा कांकेर जिले के 75 गांवों में घोटुल निर्माण और देवगुड़ी निर्माण के लिए राशि देने की घोषणा की। उन्होंने कार्यक्रम में जैव विविधता पंजी का भी विमोचन किया। उन्होंने विभिन्न योजनाओं के हितग्राहियों को सामग्री और राशि भी वितरित की। मुख्यमंत्री बघेल ने लोगों को छेरछेरा पर्व की बधाई और शुभकामनाएं देते हुए बताया कि आज कांकेर के मुख्य बाजार में उन्होंने अपने मंत्रियों और विधायकों के साथ छेरछेरा दान के रूप में एक लाख चौबीस हजार रुपए और खाद्य सामग्री प्राप्त की थी। उन्होंने इस कोमलदेव जिला चिकित्सालय में उपचाररत मरीजों के परिजनों की भोजन व्यवस्था के लिए भेंट किया है। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि प्रदेश से कुपोषण दूर करने के लिए राज्य शासन ने बस्तर से सुपोषण अभियान की शुरुआत की थी। अब इसके अच्छे नतीजे आना शुरू हो गए हैं और सड़सठ प्रतिशत बच्चे कुपोषण मुक्त हो गए हैं। प्रदेश में एनीमिया की शिकार 15 वर्ष से उनतालीस वर्ष की किशोरियां और महिलाओं को भी सुपोषित करने के लिए गंभीरता से काम किया जा रहा था। दूरस्थ अंचलों के बच्चों को भी अंग्रेजी माध्यम में शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए अंग्रेजी माध्यम स्कूल खोले जा रहे हैं। प्रदेश में इस तरह बावन स्कूल इस साल शुरू किए गए हैं। स्कूलों और कॉलेजों में शिक्षकों की कमी दूर करने के लिए नई भर्तियां की जा रही है। उन्होंने कहा कि कृषि और किसानों को मजबूती के लिए राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत कोरोना काल में 19 लाख किसानों को राशि उपलब्ध कराई गई है। पूरे देश के किसान छत्तीसगढ़ की तरह धान खरीदी की व्यवस्था चाह रहे हैं।
मुख्यमंत्री ने आम सभा में कहा कि corona संक्रमण के चलते देशव्यापी लॉकडाउन के दौरान छत्तीसगढ़ ने पूरे देश में सबसे अधिक वनोपजों की खरीदी की है। महुआ, इमली और तेंदूपत्ता जैसे अनेक वनोपजों का अच्छा दाम देते हुए वनवासियों की आर्थिक मजबूती के लिए लगातार बेहतर काम किया जा रहा है। गोबर खरीदी और गौठानों में विभिन्न तरह के स्वरोजगार से ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूती मिल रही है। उन्होंने कहा कि लघु धान्य फसलों और वनोपजों के प्रसंस्करण और मूल्य संवर्धन के लिए प्रसंस्करण केंद्र स्थापित किए जा रहे हैं। इससे इनके उत्पादकों व संग्राहकों को ज्यादा मुनाफा होगा। वनवासियों के रोजगार का साधन बढ़ाने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार ने पूरे देश में सबसे अधिक वनाधिकार पट्टा वितरित किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बस्तर की बोधघाट परियोजना से एक बड़े क्षेत्र में सिंचाई के लिए पानी मिलेगा। वन मंत्री मोहम्मद अकबर ने आम सभा को संबोधित करते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ जैव विविधता की बहुलता वाला प्रदेश है। यह प्रकृति का अनमोल उपहार है। इसका संरक्षण व संवर्धन बहुत जरूरी है। जैव विविधता के संवर्धन और आदिवासियों के परंपरागत ज्ञान के संरक्षण के लिए वन विभाग द्वारा जन जैव विविधता पंजी तैयार की गई है। उन्होंने कहा कि गोधन न्याय योजना के अंतर्गत गोबर बेचकर भूमिहीन लोग भी मोटरसाइकिल और आभूषण खरीद रहे हैं तथा हवाई यात्रा कर रहे हैं। उद्योग एवं वन्यजीव मंत्री कवासी लखमा ने आम सभा में कहा कि छत्तीसगढ़ पशुपालकों से गोबर और दो हजार पाँच सौ रुपए में धान खरीदने वाला देश का पहला राज्य है। किसानों को सशक्त करने के लिए सरकार ने यहाँ उनका कर्जा माफ करने के साथ ही लोहंडीगुड़ा के किसानों को उनकी जमीन वापस की है। लोक स्वास्थ्य यंत्रिका तथा कांकेर जिले के प्रभारी मंत्री गुरु रुद्रकुमार ने कार्यक्रम में कहा कि पिछले दो वर्षों में बस्तर विकास की नई ऊंचाइयां छूने की दिशा में तेजी से आगे बढ़ा है। कर्ज माफी, दो हजार पाँच सौ रुपए में धान खरीदी, गोधन न्याय योजना और गांव-गांव में गौठानों के निर्माण से ग्रामीण अर्थव्यवस्था मजबूत हो रही है। वनांचलों में सरकार द्वारा बावन तरह के वनोपजों की अच्छे मूल्य में खरीदी से उन्हें आर्थिक लाभ हो रहा है। आम सभा को विधानसभा के उपाध्यक्ष मनोज मड़ावी, संसदीय सचिव शिशुपाल शोरी तथा विधायक मोहन मरकाम और अनूप नाग ने भी संबोधित किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री के संसदीय सलाहकार राजेश तिवारी, केशकाल विधायक संतराम नेताम, कमिश्नर बस्तर संभाग जी are Surendra, IG Bastar संभाग सुंदरराज पी, पुलिस उप महानिरीक्षक विनीता खन्ना, कलेक्टर चंदन कुमार, पुलिस अधीक्षक एम आर आहिरे सहित स्थानीय जनप्रतिनिधि और अधिकारीगण उपस्थित थे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आम सभा में मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजनाओं के लिए आठ एम्बुलेंस का लोकार्पण किया। कांकेर जिले के हाट बाजारों में लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया कराने कोयलीबेड़ा विकास खंड में दो एम्बुलेंस तथा शेष विकास खंडों में एक एक एम्बुलेंस भेजे जाएंगे। स्वास्थ्य विभाग द्वारा एक करोड़ चौपन लाख रुपए की लागत से यह एम्बुलेंस खरीदी गई है। मुख्यमंत्री ने लोगों को विभिन्न विभागीय योजनाओं की जानकारी देने गोविंदपुर स्कूल मैदान में लगाए गए स्टॉलों का भी अवलोकन किया। यहाँ कृषि उद्यान की मछली पालन, रेशम, महिला एवं बाल विकास, समाज कल्याण, वन और ऊर्जा विभाग की योजनाओं की जानकारी लेने स्टॉल लगाए गए थे।
BCN news के लिए छत्तीसगढ़ से विजय देशलहरे की रिपोर्ट। बेरला ब्लॉक के ग्राम चेटुआ में प्रतिवर्ष पौष पूर्णिमा मेले के अवसर में गुरु अमरदास जी समाधि स्थल में आयोजित मेले में मुख्य अतिथि आशीष छाबड़ा विधायक बेमेतरा शामिल हुए। सर्वप्रथम विधायक आशीष छाबड़ा ने गुरु अमरदास जी की समाधि स्थल पहुंच पूजा पाठ कर गुरु चरणों में नमन कर क्षेत्रवासियों की खुशहाली की कामना की। इस अवसर पर विधायक आशीष छाबड़ा ने कहा कि आज बड़ा हर्ष का विषय है। बेमेतरा विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत प्रतिवर्ष की भांति पौष पूर्णिमा के अवसर पर चेटुआपुरी धाम में गुरु अमरदास जी समाधि स्थल में भव्य मेला का आयोजन रखा गया है। आज इस मेले में छत्तीसगढ़ से ही नहीं पूरे भारतवर्ष से गुरु अमरदास जी के मेले में दर्शन करने आनंद लेने बड़ी संख्या में भाई बहन श्रद्धालुजन पहुंचे हैं। सभी श्रद्धालुओं को स्वागत वंदन अभिनंदन। चेटुआपुरी धाम में सन 1926 में निर्माण कार्य चालू हुआ। 1932 में गांव के मालगुजार गौटिया स्वर्गीय आधारदास के द्वारा मंदिर का निर्माण कराया गया। छेरा छेरा पुण्य के अवसर पर हम सभी को गुरु अमरदास जी की समाधि स्थल का मेला दर्शन सोनावनी परिवार के माध्यम से होता है। विधायक आशीष छाबड़ा ने बताया कि राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच बारह ए से लगे हुए ग्राम किरीतपुर से चेटुआ तक सात किलोमीटर लंबी सड़क निर्माण का कार्य लागत राशि लगभग दो करोड़ अट्ठानवे लाख अठासी हजार रुपए की लागत सड़क निर्माण का कार्य चालू हो गया है। इस सड़क के बने जाने से चेटुआपुरी धाम में प्रतिवर्ष गुरु अमरदास जी के नाम पर मेला लगता है। इस मार्ग के बने जाने से ग्रामीणजनों श्रद्धालुओं के साथ साथ दूर दूर से गुरु अमरदास के धाम आने वाले श्रद्धालुओं की आवागमन में सुविधा होगी। साथ ही शिवनाथ नदी में चेटुआपुरी धाम से किरीतपुर के मध्य उच्च स्तरीय पुल निर्माण कार्य लागत राशि उनतीस करोड़ रुपए की बजट में शामिल हो चुका। प्रशासकीय स्वीकृति लगभग मिलने वाली है। बहुत जल्द आने वाले समय में यह पुल तैयार हो जाएगा, जिससे आवागमन में आसानी होगी। साथ ही समिति द्वारा शिवनाथ नदी में दोनों ओर पचरी निर्माण की मांग रखी है। आप सभी को बताना चाहूंगा कि इस साल बजट में किरीतपुर चेटुआ बाढ़ नियंत्रण योजना के तहत दोनों ओर पचरी निर्माण कार्य की स्वीकृति हेतु पत्र भेजा गया है। बहुत जल्द इसकी स्वीकृति मिल जाएगी। साथ ही ग्राम चेटुआ में अचौली से चेटुआ पहुंच मार्ग लागत राशि 50 लाख रुपए का निर्माण कार्य चालू हो गया है। साथ ही चेटुआपुरी धाम में समाज के द्वारा बताया गया है कि जो सांस्कृतिक मंच है जो काफी पुरानी जर्जर हो चुका है, जिसके निर्माण कार्य हेतु विधायक आशीष छाबड़ा ने अपने विधायक निधि से गुरु अमरदास चेटुआपुरी धाम में सांस्कृतिक मंच निर्माण कार्य हेतु 5 लाख रुपए की घोषणा की है। साथ ही समाधि स्थल के आसपास को सीमेंटीकरण कार्य करने की बात कही है। BCN news के लिए बेमेतरा छत्तीसगढ़ से विजय देशलहरे की रिपोर्ट।
BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।